Asslam o alakum friends, welcome back to my channel Base Knowledge. आ, मेरा नाम है Jibran Saeed Paracha और आज का टॉपिक है हमारा Ectocorpus. Ectocorpus is a brown algae, ठीक है, एल्जी के ग्रुप में आती है। बीएससी Botany ज़ूलॉजी केमिस्ट्री अपने फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर जब मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पे ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एमएससी के स्टूडेंट या बॉटनिस्ट जो उनसे होते हैं उनके लिए भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो काइंडली लाजमी देखें। इसके अलावा डिफरेंट एल्जी के टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए हुए हैं। ऑलमोस्ट तमाम बीएससी में जो एल्जी के टॉपिक आते हैं वो मैंने डिस्कस कर दिए और यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं और मैं लिंक भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। आपका सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और मेरे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करेगा। अगर आपको कोई न्यू वीडियो चाहिए, किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो आप काइंडली कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। चलिए देर किए बगैर हम शुरू करते हैं। सबसे पहले classification Phaeophyta में से ये बिलोंग करता है, क्लास आइसोजनेटिएसी है हमारे पास, ऑर्डर एक्टोकार्पेल्स, फैमिली एक्टोकार्पिएसी और जीनस Ectocorpus. Occurrence ये कहाँ पे पाया जाता है? ये एक Brown Algae है, अबेंडेंटली पाई जाती है वर्ल्ड वाइड कोल्ड वाटर के अंदर, स्पेसिफिकली ये फ्रेश वाटर में पाई जाती है। प्लांट, ये वाले प्लांट ग्रो करते हैं रॉक्स के ऊपर, स्टोन्स के ऊपर एंड मैनी कास्टिंग के ऊपर। Even they are also epiphytes, मतलब दूसरे प्लांट के ऊपर भी ग्रो करते हैं, ठीक है। इसके अलावा Ectocorpus हमारे पास फिशेज़ हैं, कुछ ख़ास किस्म की फिशेज़ जो स्वीडन के रीजन में पाई जाती हैं, उनके फिन्स के ऊपर भी ग्रो कर जाती हैं। Ectocorpus एंडोफाइट्स भी हैं, दूसरे प्लांट के अंदर भी ग्रो करते हैं और कुछ Ectocorpus की स्पीशीज़ हमारे पास फ्रेश वाटर में भी पाई जाती हैं। तमाम उनकी occurrence with specific example of species भी यहाँ पे लिखी हुई है, आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट वेजिटेटिव स्ट्रक्चर की बात करें तो इनके वेजिटेटिव स्ट्रक्चर थैलाइड होता है, इनके अंदर no root stem and leaf नहीं होता। ये हमारे पास इवन के प्लांट में भी नहीं आते, अब इन्हें प्रोटिस्टा ग्रुप में अंदर किंगडम के अंदर कंसीडर किया जाता है। हाउएवर अगर हम इनके स्ट्रक्चर को डिटेल से पढ़ें तो इनका सिस्टम स्ट्रक्चर दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। One is a basal part called prostate system, नीचे की तरफ जो हॉरिजॉन्टल टू द अर्थ होता है और उससे स्पेसिफिक राइजाइड निकली होती हैं जो एंकर करके न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब करने में मदद देंगी। और ऊपर की तरफ एक इरेक्ट सिस्टम होता है जिसे आप प्रोजेक्टिंग सिस्टम कहते हैं, जो अपवर्ड मूव कर रहा होता है, ठीक है। इस प्रोजेक्टिंग सिस्टम और प्रोस्टेट सिस्टम और प्रोस्टेट सिस्टम रूट के बजाय राइजाइड की मदद से ज़मीन से जुड़ा हुआ होता है और ये इसकी डायग्राम होती है। हाउएवर आपको ये जो फिलामेंट नज़र आ रहे हैं ये वन सेल थिक होते हैं, वन बाई वन सेल। जहाँ पे आपको उभरा हुआ हिस्सा नज़र आ रहा है वो इंटरनोड और जो टाइट थिन हिस्सा नज़र आ रहा है, बेंडिंग नज़र आ रही है, वो नोड्स होंगे, ठीक है। बहरहाल ये वन सेल थिक होते हैं। अब आपके पास फर्स्ट वन क्या था, प्रोस्टेट सिस्टम, जिसे मैंने एक्सप्लेन कर दिया। ये उस प्लांट को, Ectocorpus को ज़मीन के अंदर एम्बेडेड करके रखेगा, लेकिन ये पुअरली डेवलप होता है, ठीक है। प्रोस्टेट सिस्टम ख़ास तौर पे जो सॉइल पे रहने वाले पौधे होते हैं उनके अंदर फिर कुछ मौजूद होता है, लेकिन फ्रेश वाटर के अंदर स्पीशीज़ जो रहती हैं उनके अंदर बहुत कम होता है। प्रोजेक्टिंग सिस्टम मेन है क्योंकि इसके साथ एरियल ब्रांचेस जुड़ी होती हैं, वेल ब्रांच फिलामेंट होता है, ऊपर की तरफ राइज होते हैं, सेल्स के बीच में सेप्टा बने होते हैं। ये यूनिसीरेट होते हैं। द वर्ड यूनिसीरेट मीन कि इनकी जो ब्रांचेस हैं वो टिप पे नैरो हो जाती हैं। आप देख रहे हैं हर ब्रांच ही टिप पे नैरो हो जाती है, इस एबिलिटी को यूनिसीरेट कहते हैं। ओके, आगे चलते हैं। अ, अगर आप बात करें इसके सेल के ऊपर, फिलामेंट के ऊपर, इसका फिलामेंट वन सेल थिक होता है जैसे कि ये आपको नज़र आ रहा है, और सेल टू सेल ब्रांचेज निकली हुई होती हैं। सेल के सेंटर में न्यूक्लियस होता है, साइड्स पे वाल्स होती हैं, वाल्स थ्री लेयर्ड होती है, और इधर से देख लेते हैं, और उनके पास क्रोमेटोफोर्स भी होती हैं जिनके अंदर पिगमेंट होते हैं, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट। इनकी वाल जिलेटिनाइज होती है और आसपास एक जेली लाइक नेचर बनाई हुई होती है। इनके ऊपर ख़ास किस्म के स्पोरेंजियम लगते हैं जिनकी करेक्टरिस्टिक बात यह है कि ये दो टाइप के होते हैं, एक Unilocular एक Purilocular. ये इसका मेन पॉइंट है जो स्पोरेंजियम वाला स्ट्रक्चर है, किस किस्म के स्पोर्स पैदा होने हैं उसके बारे में। हाउएवर सेल के स्ट्रक्चर की बात करें तो सिलेंड्रिकल सेल होगा, ये रेक्टेंगुलर होगा और यूनिसीरेट होगा टिप्स के ऊपर। इनकी वाल थ्री लेयर्ड होगी, हमारे पास कंपोज्ड ऑफ होगी पेक्टिक सेलुलोज सब्सटेंस की और जिलेटिनाइज इन नेचर होगी। इनके अंदर रिब, रिबन लाइक चपटे, ठीक है, इरेगुलर किस्म के क्रोमेटोफोर्स होते हैं, यानी कि पिगमेंट कंटेनिंग बॉडीज़, और करेक्टरिस्टिक पिगमेंट होगा फाइको फाइकोजेंथिन, ठीक है। इसके अलावा इनके पास इस फाइकोजेंथिन की वजह से वैसे इन्हें जो गोल्डन ब्राउन कलर आता है, जिसकी वजह से ये मशहूर है Brown Algae, वो इन्हें ये फ्यूकोजेंथिन प्रोवाइड करता है। However other pigment chlorophyll A, chlorophyll C, beta carotene and other xanthophylls भी पाए जाते हैं। इनके पास पेरिनॉइड लाइक बॉडीज़ जो सी होती हैं वो क्रोमेटोफोर के साथ लिंक्ड होती हैं, जो स्टार्च बनाने में हेल्प करती हैं। ऑल अदर यूक्रियोटिक ऑर्गेनेलिज प्रेजेंट होंगी, जैसे endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, peroxisome वगैरह, इस तरह की ऑर्गेनेलिज लाजमी होंगी। एक नॉर्मल यूक्रियोटिक सेल पैक होगा। रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो रिप्रोडक्शन इनके अंदर asexual and sexual both method से होती है। एसेक्सुअल के दो मेथड हैं, ये दो किस्म के स्पोर्स बनाते हैं, एक माइटो जूस्पोर और एक meiozoospore. The word mito and meio derive from the mitosis and meiosis, ठीक है। बहरहाल इनका जो जूस्पोर है वो स्पोरेंजियम के अंदर होता है और स्पोरेंजियम के में बनता है, और जूस्पोर के ऊपर दो फ्लेजेला लगते हैं।
जूस्पोर बनाने के लिए इनके पास दो टेक्निक्स हैं। One is a unilocular sporangium. Unilocular sporangium में क्या होता है, एक फर्टाइल ब्रांच निकलती है, उसके ऊपर एक सेल अलग होकर उसके सेप्टा बनता है, उसके अंदर एक सेल जाता है, एक न्यूक्लियस जाता है। ये प्लांट बॉडी डिप्लाइड होती है तो वो एक न्यूक्लियस सबसे पहले मियोसिस करता है, चार हैप्लाइड न्यूक्लियस बनाता है। जी हाँ, चार हैप्लाइड न्यूक्लियस। हर हैप्लाइड न्यूक्लियस फर्दर चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस एंड बत्तीस से चौंसठ, सो on thirty two, forty, sixty four तक इनके सेल डॉटर न्यूक्लियाई पैदा होती हैं। हर न्यूक्लियस अपने आसपास साइटोप्लाज्म का एक छोटा सा पैक लेता है और अपने क्रोमेटोफोर्स को अरेंज करता है, फूड स्टोर करता है और अपने आसपास एक थिक वाल बनाने की कोशिश करता है। इन स्पोर्स को जो इधर पैदा हुए हैं वो शुरू में मियोसिस के थ्रू हुए थे और डिप्लाइड स्पोरेंजियम के अंदर हैप्लाइड स्पोर बन रहे होते हैं, तो इसलिए इन्हें मियोजूस्पोर कह सकते हैं because they are produced by the meiosis. लेकिन आप एक चीज़ देख रहे हैं कि इसके अंदर कोई चैम्बर नहीं बना हुआ, एक ही आउटर स्पोरेंजियम की वाल है और उसके अंदर ढेर सारे छोटे-छोटे स्पोर्स बन गए हैं और तमाम न्यूक्लियस पहले उधर ही आज़ादाना एक दूसरे के क्लोज क्लोज थे, कोई अलग सेप्टा मौजूद नहीं था, तो ऐसे लग रहा है एक ही चैम्बर के अंदर ढेर सारे स्पोर्स बने हुए हैं। जी हाँ, एक ही चैम्बर है, इसी वजह से यूनिलॉकुलर का इसे नाम दिया गया है। जब ये स्पोर रिलीज़ होंगे और जाके ज़मीन पे वो जू स्पोर पैदा होंगे। अच्छा, एक और बात कर लें, जू स्पोर की जो शेप है वो पियर लाइक या इलोंगेटेड होती है, फ्यूजीफॉर्म। इनके पास दो फ्लेजेला होते हैं जो डिफरेंट पोजीशन के ऊपर इंसर्टेड होते हैं। ये बात हम कर चुके हैं, वैसे इतनी ज़रूरत नहीं है इसे करने की, डिस्कस करने की। जर्मिनेशन को एक दफ़ा ही पढ़ाऊँगा प्लूरिलॉकुलर के स्पोर भी पढ़ के। प्लूरिलॉकुलर स्पोरेंजियम सिसाइल होता है, नीचे एक छोटी सी स्टॉक होती है या फिर या फिर सिसाइल होगा, यानी कि मूव नहीं कर सकता, नीचे डंडी नहीं होती। ये भी एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर है इसके अंदर। लेकिन मसला क्या है, इसके अंदर जब स्टॉक से सेल अलग होता है एक, वो डिवाइड करके दो ट्रांसफर सेल बनाता है, फिर डिवाइड करके चार सेल बनाता है। हर एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियस होता है, ना कि एक ही चैम्बर के अंदर ढेर सारे न्यूक्लियस हों। हर एक चैम्बर के अंदर एक न्यूक्लियस होता है, ढेर सारे छोटे छोटे चैम्बर्स बनते हैं। इसलिए इस स्पोरेंजियम के अंदर ज़्यादा चैम्बर होने की वजह से आप इन्हें प्लूरिलॉकुलर स्पोरेंजियम बोलते हैं। कितने चैम्बर हो सकते हैं आपको इस तरह पता चल जाएगा। आपको यहाँ पे सेल नज़र आ रहे हैं कि अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ सेल को देखें आपको एक रोज़ काउंट होंगी, और अगर आप साइड वाइज देखें तो आपको कॉलम्स ऊपर से नीचे तरफ कॉलम्स और साइड वाइज रोज़ का काउंट होंगी। तो अगर हम देखें तो ये तकरीबन सिक्स टू ट्वेल्व रोज़ बनाता है और लॉन्ग वाइज कॉलम देखें तो ट्वेंटी टू फोर्टी बनाता है। अगर मिनिमम भी लें छः रोज़ होगी, बीस कॉलम हो गए, सिक्स ट्वेंटी ज़ार तकरीबन ये बन जाता है आपका वन ट्वेल्व हंड्रेड के करीब, ट्वेल्व हंड्रेड के करीब सेल बनते हैं, लेकिन ये ट्वेल्व टू फोर्टी तक भी हो सकते हैं। तो hundreds of cube like cell बनते हैं, गोल डब्बे नुमा क्यूब बनते हैं, हर न्यूक्लियस आपस में इकट्ठे नहीं रह रहे होते। इनके अंदर सेल भी ज़्यादा बनते हैं Unilocular स्पोरेंजियम के कंपेयर में, और इनके अंदर जितने न्यूक्लियस डिवाइड हुए, सेल डिवाइड हुए, उनके अंदर माइटोसिस हुई थी, मियासिस नहीं हुई थी। तो मतलब हर एक सेल जो स्पोरेंजियम के अंदर मौजूद है, जिसे आप स्पोरोसाइट्स भी बोल सकते हैं, वो अपने अंदर डिप्लॉयड न्यूक्लियस रखता है। अब हर सेल यानी कि क्यूबिकल सेल अपने आप को मेटामॉर्फराइज करेगा, अपने प्रोटोप्लाज्म को श्रिंक करेगा, पियर शेप लेगा, दो फ्लेजेला लगाएगा, दोनों का साइज अनइक्वल होता है, वो साइडों के ऊपर जुड़े हुए होते हैं, वो अपने आसपास एक थिक वाल बनाते हैं। अब इनके स्पोर्स के अंदर माइटोसिस ही हुई है, मियोसिस कहीं पे भी नहीं हुई, तो इन्हें हम माइटोजूस्पोर बोल सकते हैं। स्पोरेंजियम ऊपर की तरफ से फटता है और स्पोर्स वहाँ से रिलीज होके बाहर आ जाते हैं पानी के अंदर। पानी के अंदर ये उगा हुआ है डेफिनेटली। आगे बात आ जाती है जर्मिनेशन ऑफ मियोजूस्पोर या माइटोजूस्पोर। देखिए माइटोजूस्पोर में भी मैंने यही लिखा है कि सेम ही है दोनों की टेक्निक जर्मिनेट करने की। हाउएवर मियोजूस्पोर हो या माइटोजूस्पोर हो, क्या होगा जब पानी में रिलीज होंगे स्पोरेंजियम से, वो स्विम शुरू करना शुरू करेंगे और किसी जगह पे जाके सेटल डाउन हो जाएंगे। वहाँ पे अपने फ्लेजेला को रिलीज रिमूव कर देंगे और अपने आसपास थिक मेम्ब्रेन रिलीज कर देंगे। मेम्ब्रेन रिलीज होने के बाद कुछ अरसे बाद बाहर की तरफ मेम्ब्रेन फटेगी और उसके अंदर एक जर्म ट्यूब पैदा होगी। जर्म ट्यूब पैदा होकर जब वो अलग ऊपर की तरफ उभरेगी, नीचे एक सेप्टा बन के उस सेल को अलग कर देगा। वहाँ पे वो सेल तकसीम करके एक फिलामेंट बनाएगा, जर्मिनेटिंग ट्यूब, जर्म ट्यूब भी जिसे कह सकते हैं। वो ट्यूब डेवलप करके फ्यूचर में आपके पास जो पीछे प्रोस्टेट सिस्टम आपने पढ़ा था, कहाँ गया, आ, बस बस ये वाला, ये वाला, ये नीचे जो सा प्रोस्टेट सिस्टम वो बनाएगा। जर्म ट्यूब से पहले प्रोस्टेट सिस्टम बनेगा, उससे राइजाइड बनेगी, फिर प्रोस्टेट सिस्टम से प्रोजेक्टिंग सिस्टम को डेवलप करवाया जाएगा। हाउएवर इस तरीके से वो ग्रो करते हैं। अब यहाँ पे दोनों में फ़र्क, जो आपके पास मियोजूस्पोर जर्मिनेट करेगा उससे पैदा होने वाला ऑर्गेनिज्म या प्लांट हैप्लाइड होगा, क्योंकि मियोजूस्पोर खुद हैप्लाइड थे, तो डेफिनेटली वो हैप्लाइड है और फ्यूचर में गैमीट बनाएगा तो उसे हम गैमीटोफाइट कह सकते हैं। Whereas when mitozoospore germinate, uh, as mitozoospore is diploid in nature, so when it germinate it produce a plant have diploid cells, and diploid cells organism या plant or plant is a sporophyte, and they again the repeat the cycle. जितने भी माइटोजूस्पोर होंगे वो सारे के सारे प्लूरिलोकुलर में बनेंगे और वो फ्यूचर में अगेन अपनी ही डिप्लॉयड प्लांट स्पोरोफाइट को पैदा करेंगे। लेकिन जो Unilocular स्पोर्स होंगे वो आपके पास Unilocular स्पोरेंजियम के अंदर बनेंगे और वो मियोजूस्पोर होंगे, फ्यूचर में वो गैमीटोफाइट बनाएंगे।
अब गमीटोफाइट बन गया, गमीटोफाइट वहाँ पे रिप्रोडक्शन करेगा। मज़े की बात यह है कि Ectocorpus हमारे पास डिप्लो haplontic life cycle रखता है या haplodiplontic life cycle रखता है, और इसके अंदर haploid generation gametophyte and the diploid generation sporophyte characteristically by shape same है। इसे कहते हैं, क्या कहते हैं? इसे कहते हैं आइसोमार्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, एक जैसी शक्लों का अल्टरने-, जनरेशन्स का अल्टरनेट करना। So we start the sexual reproduction in gametophyte. Gametophyte plant वैसा ही पैदा होगा जैसे स्पोरोफाइट होगा, उसका प्रोस्टेट सिस्टम, प्रोजेक्टिंग सिस्टम और उसके ऊपर ब्रांच और रिप्रोडक्टिव ब्रांच वगैरह सब कुछ होगी। अब जो आपके पास प्रोस्टेट सिस्टम पैदा होगा वो हो सकता है सिर्फ एक टाइप के स्पोर पैदा, गमीट पैदा करे, दूसरा प्लांट दूसरे टाइप के गमीट पैदा करे, मतलब हेट्रोथैलिक या हेट्रोमार्फिक या हेट्रोजाइगस, आप इसे हाँ हेट्रोमार्फिक या डाइशियस अल्फाज यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मोस्टली ये मोनोइशियस या होमोथैलिक या आइसोगैमस होते हैं, मतलब एक ही प्लांट दोनों गमीट किस्म के गमीट पैदा करता है। होगा क्या, प्लांट के ऊपर स्पोरोफाइट के ऊपर अगेन एक कोन लगेगी। इस टाइम इन्होंने मियोसिस नहीं करनी क्योंकि ये ऑलरेडी ही हैप्लाइड हैं, तो सिंपली ये क्या करेंगे, कोन के अंदर सेल एक जाएगा, सेप्टा कटिंग होगा। जब भी किसी ने स्पोर या गमीट बनाने हैं और उसने अपने क्रोमोसोम की जनरेशन को सेम रखना है तो वो आपके पास प्लूरूला, प्लूरिलाकुलर स्पोरेंजियम या गैमेटेंजियम बनाएगा। अगर गमीट या सेल के अंदर आपके पास क्रोमोसोम की तादाद कम करनी है तो then वो हमारे पास Unilocular sporangium या कोई स्ट्रक्चर बनाएगा। तो इसमें क्या है कि गमीट पहले सेल ऑलरेडी हैप्लाइड हैं और जो गमीट बने हैं वो भी हैप्लाइड बने हैं, तो वही जो प्लूरिलाकुलर के अंदर स्पोरेंजियम के अंदर आपने पढ़ा था वैसे प्लूरिलाकुलर गैमेटेंजियम बनेगा, उसके अंदर रोज होंगी six to twelve and columns होंगे ट्वेंटी टू फोर्टी के करीब और थाउजेंड्स या हंड्रेड्स ऑफ स्पोरेंजियम बनाने वाले, सॉरी एंथीरोसोइड बनाने वाले सेल बनेंगे। उन्हें आप गैमेटेंजियम भी बोल सकते हैं, एंथीरोसाइट भी बोल सकते हैं। ये क्यूब लाइक जो उनसे सेल है, क्यूब लाइक सेल के अंदर मेटामॉर्फोसिस होगी और वो हमारे पास एंथीरोसाइट्स या गैमीट बनाएंगे। गैमीट बना के वो गैमीट आपस में फ्यूज़ हो सकते हैं। लेकिन मज़े की ये बात है, यहाँ पे मेल गैमीट और फीमेल गैमीट अलग अलग नहीं होते। They show a specific sexual reproduction called isogamy sexual reproduction. Sometimes they show the heterogamy reproduction, but they have a different ways to express it. सबसे पहले बात करते हैं आइसोगैमी। आइसोगैमी में क्या होता है, गैमीट सेम होते हैं, दो डिफरेंट गैमीट आपस में फ्यूज़ होते हैं, उनमें कोई मेल कोई फीमेल नहीं हो सकता। वो दोनों गैमीट एक ही प्लांट के हो सकते हैं, एक ही गैमीटेंजियम के भी हो सकते हैं, या फिर डिफरेंट प्लांट या डिफरेंट गैमीटेंजियम के भी हो सकते हैं। वो आपस में फ्यूज़ होकर जाइगोट बनाते हैं। दूसरी टाइप है एनआइसोगैमी, जिसमें गमीट सेम नहीं होते, लेकिन फिजियोलॉजिकल एनआइसोगैमी, इसमें क्या होगा, फिजियोलॉजी शेप में सेम है, स्ट्रक्चर में मॉर्फोलॉजिकली आइसोगैमी, लेकिन फिजियोलॉजिकली एनआइसोगैमी। गमीट शक्ल में सेम होंगे, बट एक ख़ास किस्म के कुछ गमीट पैसिव होंगे, स्लो होंगे, इतनी तेज़ी से मूव नहीं करते होंगे, मूव करते होंगे लेकिन तेज़ी से नहीं करते होंगे। और जो आपके पास मेल गमीट जिन्हें हम कह सकते हैं वो फास्ट मूविंग होंगे। तो करेंगे क्या, वो जो स्लो मूविंग गमीट है उसे हम फीमेल कह देते हैं और फास्ट मूविंग गमीट उसके करीब आते हैं और उसके साथ आके फ्यूज़ होते हैं। एक किस्म का एक फीमेल गमीट जो पैसिव है उसे ढेर सारे मेल गमीट आपके पास सराउंड कर लेते हैं और उसके साथ जुड़ जाते हैं। इस चीज़ को कहते हैं क्लम्प फॉर्मेशन, क्लम्पिंग। कोई एक, अ, गमीट इस काबिल होता है कि वो पैसिव गमीट के साथ जाके फ्यूज़ करे और उसके अंदर अपना न्यूक्लियस इंसर्ट करे और उससे हैप्लाइड से डिप्लाइड बना दे, यानी कि जाइगोट बना दे। इन that case अगर एक जाइगोट बनाने के लिए एक, अ, गमीट का जो न्यूक्लियस है वो दूसरे गमीट में दाखिल हो गया है, पैसिव के अंदर फर्टिलाइजेशन होगी, तो मज़ीद दूसरे किसी गमीट को इंटर होने नहीं दिया जाता। डिप्लाइड फिर आपके पास जाइगोट बनता है। ये होगी आपके पास फिजियोलॉजिकल, अ, जो आपके पास आइसो, एनआइसोगैमी है। इसके बाद आ जाती है मार्फोलॉजिकल एनआइसोगैमी। मार्फोलॉजिकल एनआइसोगैमी में शक्ल में फ़र्क होता है, मतलब एक गमीट छोटे साइज़ का होगा और एक गमीट बड़े साइज़ का होगा, ठीक है। ये पैदा भी डिफरेंट गैमेटेंजियम में होंगे, तो आप इसे मेल गैमेटेंजियम या फीमेल गैमेटेंजियम कह सकते हैं। हाउएवर अगर छोटा गमीट पैदा हो रहा है तो ज़्यादा अल्फाज सूट करेगा माइक्रो गैमेटेंजिया, और बड़ा गमीट पैदा करने वाला गैमेटेंजियम को मेगा गैमेटेंजिया। मेगा गैमेटेंजिया के अंदर सिर्फ एक ही फीमेल गमीट बनता है और माइक्रो गैमेटेंजिया के अंदर छोटे छोटे काफ़ी गमीट्स बनते हैं, वो आपस में फ्यूज़ होंगे और जाइगोट बनाएंगे, ठीक है। बाकी, अ, फ्यूजन में इतनी कोई डिटेल नहीं है, फर्टिलाइजेशन सिंपल ही होती है। बाद में वो जो जाइगोट होगा वो अपने आसपास हा-, अ, सम टाइम वाल बना के, अ, ज़मीन में रिलीज़ हो जाते हैं। उनके अंदर मियोसिस अगेन नहीं होती क्योंकि वो डिप्लाइड रहना चाहते हैं। वो डिप्लाइड जाइगोट जर्मिनेट करता है उसी मैकेनिज़्म से जिस मैकेनिज़्म से हमने, अ, माइटोजूस्पोर या जू मियोजूस्पोर को हमने जर्मिनेट करवाया था, वैसे ही वो जर्मिनेट करेगा, जर्मिनेटिंग ट्यूब बनेगी और एक नया प्लांट बन जाएगा। लेकिन this time the germinating zygote is diploid and produce plant is also a diploid sporophyte. फिर वो आपके पास स्पोरोफाइट बनेगा, वो स्पोरोफाइट अगेन वही काम करेगा, आपके पास Unilocular sporangia बनाएगा, उसके अंदर हैप्लाइड स्पोर्स बनेंगे, मियोजूस्पोर, और उनसे फिर गमीटोफाइट बनेगा, फिर गमीटोफाइट से आपके पास स्पोरोफाइट बनेगा, स्पोरोफाइट से फिर gametophyte. They can alternate with one another, ठीक है। इस चीज़ को अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। इसको डायग्राम से समझते हैं। बाहर वाला जो साइकिल है Unilocular sporangium के अंदर स्पोर मियोजूस्पोर बने, उन्होंने जर्मिनेट करके गमीटोफाइट बनाया, गमीटोफाइट के अंदर गैमेटेंजियम बने, उन्होंने फर्टिलाइज करके जाइगोट बनाया, जाइगोट फिर से अगेन स्पोरोफाइट बना रहा है। ये आपके पास एक सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है और ये यही मेन साइकिल है। हाउएवर जो आपके पास स्पोरोफाइट है वो प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजियम भी बनाता है। प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजियम में स्पोर की नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम रहते हैं, वो डिप्लाइड के डिप्लाइड रहते हैं। जब वो रिलीज होकर ग्रो करते हैं तो वो अगेन स्पोरोफाइट बनाते हैं, ना कि गमीटोफाइट, क्योंकि स्पोरोफाइट डिप्लाइड है, गमीटोफाइट हैप्लाइड है। अगर वो स्पोर मियोस मियोसिस से पैदा होते तो फिर आपके पास वो हैप्लाइड गमीटोफाइट बना सकते थे, लेकिन वो अगेन स्पोरोफाइट ही बनाएंगे। ठीक है, this is our life cycle of Ectocarpus. उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। काइंडली अगर थोड़े से कम भी आई तो तब भी से लाइक कर दें, बड़ी मेहनत की है, और सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाजमी फैलाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।